Hello everyone, welcome to the learning capital. मेरा नाम है आकाश श्रीवास्तव और मैं आपके लिए लाता हूँ डेली के SSC JE के प्रैक्टिस सेट्स, जहाँ पर हम पच्चीस क्वेश्चंस को डेली डील करते हैं। अब देखिए, ये जो टेस्ट है इसको आप थोड़ा सा सीरियस लीजिए। आप अपने साथ में एक कॉपी पेन ज़रूर रखिए और जो भी आपको आंसर सही लगता है उसे आप कॉपी में लिखिए। अगर आप सही करते हैं तो आप अपने आप को वन मार्क अलॉट करिए और अगर आप गलत कर रहे हैं तो माइनस के ज़ीरो पॉइंट टू फाइव। और वीडियो के एंड होने के बाद आप हमें कमेंट सेक्शन में भी बताइए कि आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं। साथ ही साथ आपको ये भी करना है कि जो आपके मार्क्स गलत हो गए हैं तो वो क्यों गलत हुए हैं उसको आप एलिमिनेट करना शुरू कर दीजिए। आपको किसी भी टॉपिक से रिलेटेड कोई दिक्कत जाती है तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। ठीक है, तो आज का हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा प्रैक्टिस सेट, आपने अगर अभी तक पेन और कॉपी नहीं लिया है तो वीडियो को पॉज करिए और सबसे पहले पेन और कॉपी लेकर आइए, उसके बाद वीडियो को हम आगे बढ़ाएंगे। ठीक है, तो I hope आप लोगों ने सारे लोगों ने पेन कॉपी रख लिया होगा। तो हम क्वेश्चन वन की तरफ देखते हैं। मिनिमम डी ओ मतलब dissolve oxygen prescribed for a river stream to avoid fish kills is option A is four P P M, option B is eight P P M, option C is ten P P M and option D is fifteen P P M। ठीक है, तो मिनिमम डी ओ की बात कर रहा है रिवर स्ट्रीम में, ताकि आपकी फिश जो है उनकी जान ना जाए, यानी कि एक्वेटिक लाइफ है वो सर्वाइव कर जाए। तो इसके जो मिनिमम डी ओ होती है वो होती है फोर पी पी एम। ध्यान रखिए पी पी एम की जगह अगर आपको एम जी पर लीटर भी बोल रहा है तो अभी सेम बात है। ठीक है, तो इनमें से यूनिट हो सकता है कन्वर्ट कर दे। तो ऑप्शन ए जो है इसका सही आंसर होगा फोर पी पी एम। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ। रिपीटेड क्वेश्चन है। For ductile material the suitable theory of failure is option A maximum principal stress theory, option B maximum shear stress theory, option B is option C is both A and B and option D is none of these. ठीक है, तो इसमें से हमें चूज करना है कि हमारा क्या आंसर होगा। आप बताइए, डक्टाइल मटेरियल के आपसे पूछा है। ठीक है, तो आपका जो डक्टाइल मटेरियल है उसके लिए जो थ्योरी होती है वो होती है कि मैक्सिमम शियर स्ट्रेस थ्योरी, यानी कि ऑप्शन बी जो है इसका सही आंसर है। मैक्सिमम शियर स्ट्रेस थ्योरी क्या कहती है? टाउ मैक्स। टाउ मैक्स क्या होता है हमारा? Sigma one minus sigma two divide by two. ये आपकी शियर स्ट्रेस थ्योरी है। यहाँ से हम स्ट्रेस की वैल्यूज़ को फाइंड आउट करते हैं। It should be less than sigma y by two. ठीक है, ये आपकी मैक्सिमम शियर स्ट्रेस थ्योरी कहती है और डक्टाइल मटेरियल के लिए बहुत ज़्यादा सूटेबल रहती है। और मैक्सिमम प्रिंसिपल स्ट्रेस थ्योरी जो है वो आपके ब्रिटल मटेरियल के लिए सूटेबल रहती है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ। The shear stress at the neutral axis and at the extreme fibre of a beam cross section is option A zero and maximum, Option B maximum and minimum, option C maximum and zero, and option D is zero and zero. तो पहले तो हम देख लेते हैं कि इसका डिस्ट्रीब्यूशन कैसा होता है। आपसे किसका पूछा है? शीयर स्ट्रेस की बात कर रहा है, ठीक है। इससे पहले हमने कुछ एक प्रैक्टिस सेट देखा था तो वहाँ हमने बेंडिंग स्ट्रेस का देखा था, पर यहाँ पे क्वेश्चन क्या पूछ रहा है? शीयर स्ट्रेस का। तो देखिए पहले मैं बेंडिंग स्ट्रेस का ही बता देता हूँ। बेंडिंग स्ट्रेस का आपका जो स्ट्रेस डिस्ट्रीब्यूशन रहता है वो ट्रायंगुलर रहता है इस तरीके से। उसमें क्या होता है आपका न्यूट्रल एक्सिस पे उसमें ज़ीरो होती है और एक्सट्रीम फाइबर पे आपकी मैक्सिमम होती है, ठीक है। बेंडिंग की बात कर रहा हूँ, ये बेंडिंग वाला है, बेंडिंग स्ट्रेस का। अब आपसे यहाँ पूछ रहे हैं शीयर स्ट्रेस, तो शीयर स्ट्रेस का क्या होता है? पैराबोलिक होता है। न्यूट्रल एक्सिस पर मैक्सिमम और टॉप पे और बॉटम पे होता है क्या? ज़ीरो, ठीक है। तो अब यहाँ देखिए ऑप्शन देख लेते हैं। तो आपसे देखिए क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, shear stress at the neutral axis. तो पहले जो चीज़ है वो न्यूट्रल एक्सिस की बात कर रहा है, तो पहले हमें देखना है मैक्सिमम कहाँ कहाँ है। तो ए और डी तो कैंसिल आउट हो गया हमारा, क्योंकि वहाँ पर ज़ीरो बात कर रहा है। बी और सी में मैक्सिमम मैक्सिमम है, पर इसका ऑप्शन के साथ में देखिए जो सेकंड टर्म है वो बोल रहा है मिनिमम और ज़ीरो। तो ज़ीरो और मिनिमम देख सकते हैं एक ही तरह की बात है। तो आप चाहे इसका आंसर बी लगाइए चाहे इसका आंसर सी लगाइए, दोनों में आपको मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। मोर एग्जैक्ट आंसर अगर देखा जाए तो वैसे तो सी होना चाहिए क्योंकि ज़ीरो एग्जैक्ट वैल्यू होती है, ठीक है। पर अगर आप बी भी लगाएंगे तो भी इसका आंसर सही ही माना जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। क्वेश्चन फोर है the flow of water in a wash hand basin when it is being emptied through a central opening is an example of. Wash basin में जब पानी आपका बाहर निकल रहा होता है एक ओपनिंग से, तो उस तरह के फ्लो को हम क्या बोलते हैं? तो उस तरह का फ्लो है, ऑप्शन देख लेते हैं पहले, free vortex, option B is forced vortex, option C is rotational vortex and option D is none of these. तो आपका इस तरह का जो फ्लो है जिसमें कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं लगा होता है उसको हम क्या बोलते हैं? Free vortex. Option A जो इसका सही आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। क्वेश्चन फाइव बोल रहा है if Mohr circle is drawn for a fluid body at rest it would be option A a circle touching origin, option C circle touching a circle not touching origin, option C is a point on shear stress axis and option D is a point on normal stress axis. आराम से पढ़िए, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हो सकता है इस पर बेस्ड न्यूमेरिकल भी आ जाए जिसमें आपसे डायरेक्टली रेडियस पूछ लेता है। तो अभी मैं आपको इसका पूरा एक्सप्लेनेशन देता हूँ। पहले तो देखिए फ्लूइड है और एट रेस्ट है। अगर फ्लूइड है एट रेस्ट है यानी कि आपको क्या कंडीशन रखनी है कि शीयर स्ट्रेस की वैल्यू ज़ीरो है और sigma one is equal to आपकी सिग्मा टू है। ये दो कंडीशन आपको याद रखनी है अगर आपकी फ्लूइड एट रेस्ट है, ठीक है। अब देखिए दूसरी चीज़ क्या बोल रहा है, अब मोहर सर्कल की बात कर रहा है तो रेडियस क्या होता है, are is equal to होता है हमारा sigma one minus sigma two divided by two का होल स्क्वायर।
plus tau X Y का होल स्क्वायर। ठीक है, तो हमने अभी कंडीशन क्या देखी है इसकी, इसकी हमने कंडीशन ये देखी है, देखिए यहाँ पे बता देता हूँ, सिग्मा वन और सिग्मा टू ये दोनों बराबर हैं, तो इनका अगर डिफरेंस लेंगे तो वो क्या हो जाएगा, ज़ीरो। तो ये वाला जो पूरा टर्म है ये पूरा टर्म हो गया ज़ीरो। दूसरी चीज़ हमने देखी टाउ की वैल्यू भी ज़ीरो है, तो ये वाला टर्म भी हो गया ज़ीरो। तो zero plus zero is equal to zero, यानी कि radius is equal to zero. अगर radius is equal to zero है तो आपका जो मोहर सर्कल है वो एक पॉइंट में कन्वर्ट होके आ गया। अब पॉइंट में तो कन्वर्ट हो गया आ गया, पर किस एक्सिस पे आएगा? देखिए ऑप्शन, देखिए ऑप्शन इतने इजी नहीं है। ऑप्शन बोल रहा है क्या, ऑन शियर स्ट्रेस और नॉर्मल स्ट्रेस। उसने अगेन ऑप्शन में भी आपको कंफ्यूज किया है। तो देखिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो आपको देख लीजिए मोहर सर्कल हमारा इस तरीके का बनता है। यहाँ आपकी सिग्मा स्ट्रेस होती है यानी कि नॉर्मल स्ट्रेस, और जो आपकी वर्टिकल स्ट्रेस होती है वो वाई वाली होती है, जिसको हम टाउ से डिनोट कर देते हैं। अब आपका जो सर्कल है वो पूछ रहा है यहाँ आएगा टाउ एक्सिस पे या फिर इधर आएगा आपका सिग्मा एक्सिस पे। तो आप ध्यान रखिएगा कि आपका जो मोहर सर्कल है वो हमेशा अगर सेंटर आपका रेडियस जीरो हो रही है तो आपका नॉर्मल एक्सिस पे आएगा। तो ऑप्शन डी जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो आपको ये ध्यान रखना है कि आपका जो हमेशा Mohr circle normal stress axis पर ही आएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। Sum of specific yield and specific retention is option A porosity, option B void ratio, option C volume of void and option D none of these. तो देखिए स्पेसिफिक यील्ड को एस वाई से डिनोट करते हैं, स्पेसिफिक रिटेंशन को एस आर से डिनोट करते हैं, is equal to क्या होता है, पोरोसिटी। तो ऑप्शन ए जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। डायरेक्ट फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है, हो सकता है इसका इस तरह से फॉर्मूला भी आ जाए तो फॉर्मूला को आप याद रखिएगा, तो किसी भी तरह से आएगा आप पर बन जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन सेवन बोल रहा है a soil has bulk density of twenty six kilo newton per metre cube and water content of thirty percent. The dry density of soil is in kilo newton per metre cube. Option A eighteen, option B nineteen, option C twenty and option D twenty one. तो आपसे गामा डी पूछा हुआ है, गामा डी की वैल्यू, और आपको गामा दिया है। गामा कितना दिया है ट्वेंटी सिक्स, वाटर कंटेंट कितना दिया है थर्टी परसेंट, यानी कि one plus zero point three. इसको आप सॉल्व कर लीजिए तो आ जाएगा twenty six divide by one point three, इसको आप सॉल्व करेंगे तो आंसर आ जाएगा ट्वेंटी। तो ऑप्शन सी जो है इसका सही आंसर है। ठीक है, तो इस तरह के स्मॉल स्मॉल न्यूमेरिकल भी आ जाते हैं, तो न्यूमेरिकल देख के तुरंत नहीं छोड़ना है। मैंने अपने पूरे सेट्स में एक इतने अच्छे तरीके से हर तरह के क्वेश्चंस डाले हैं। आपको कुछ न्यूमेरिकल्स भी डाले हैं, कुछ फार्मूला बेस्ड क्वेश्चंस भी डाले हैं, कुछ आपके अलग तरह के क्वेश्चन भी डाले हैं जो शायद आपने देखे ना होंगे। तो आपको इस पच्चीस क्वेश्चन में एक ऐसा कॉम्बो पेपर्स मिल रहे हैं, ऐसे आपके क्वेश्चन मिल रहे हैं जिससे आपकी हर तरह की तैयारी हो रही है। तो आप डेली इन वीडियोस को ज़रूर देखते जाइए। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। Consolidation settlement occurs due to, option A is Expulsion of air, option B is expulsion of water, option C is both A and B and option D is readjustment of soil molecules. Consolidation की बात कर रहा है तो देखिए जैसे ही आप सॉइल के ऊपर कोई लोडिंग डालते हैं तो आपका सबसे पहले क्या होता है, एयर बाहर निकलती है, उसको हम क्या बोलते हैं, कॉम्पैक्शन, जब आपकी एयर बाहर निकल रही है तब, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, विथ टाइम क्या होता है कि आपका वाटर जो होता है वॉइड्स के अंदर वो बाहर निकलना शुरू होता है, तो उस चीज़ को हम बोलते हैं कंसोलिडेशन। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो हो जाएगा option B, expulsion of water is referring to the consolidation. तो ऑप्शन बी जो है इसका सही आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ। Maximum value of super elevation provided in the design of horizontal alignment of a highway. आपसे पूछ रहा है कि सुपर एलिवेशन की मैक्सिमम वैल्यू क्या होती है। Option A is zero point zero seven, option B is zero point zero three, option C is zero point zero four and option D is zero point one five nine. देखिए इस क्वेश्चन को क्या है वो परसेंटेज वाइज भी पूछ लेता है, तो जीरो पॉइंट जीरो सेवन की जगह हो सकता है बोल देता है सेवन परसेंट, ठीक है। तो आप ध्यान रखिएगा एक ही बात है। तो मैक्सिमम वैल्यू कितनी होती है सुपर एलिवेशन की, ये होती है जीरो पॉइंट जीरो सेवन। किसके केस में, अर्बन के केस में। अगर नहीं स्पेसिफाई है तो आपको जीरो पॉइंट सेवन ही लगाना है, जीरो पॉइंट जीरो सेवन, ठीक है। अगर हिली रीजन हो जाता है तो आपका टेन परसेंट हो जाता है, और अगर रूरल पर हो जाता है तो आपका फोर परसेंट हो जाता है, और सेवन परसेंट आपका किसके लिए रहता है, सेवन परसेंट आपका रहता है आ, आपके अर्बन के लिए, ठीक है। तो ये आप ध्यान रखिएगा, सेवन, टेन और फोर, ये तीन वैल्यूज आपको याद रखनी है। सेवन अर्बन के लिए, टेन हिल के लिए और रूरल के लिए आपका फोर परसेंट। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ। The target road density to be achieved during second twenty year road plan was in kilometre kilometre square. Option A sixteen, option B thirty two, option C sixty four and option D is fifty, ठीक है। तो second twenty year road plan बताना है, ठीक है। तो अब देखिए सबसे पहला कौन सा था आपका, नागपुर, दूसरा था आपका मुंबई और तीसरा था आपका लखनऊ, ठीक है। तो आपके ये फर्स्ट, सेकंड और थर्ड ये प्लान है। तो नागपुर में कितनी थी आपकी सिक्सटीन, मुंबई में कितनी थी आपकी थर्टी टू और लखनऊ में कितनी हो गई थी एटी टू। ये आपकी क्या है, डेंसिटी की बात कर रहा हूँ, तो इनको आप इस तरीके से याद रखिएगा। और अगर याद नहीं होती है कि फर्स्ट सेकंड थर्ड कौन सी थी तो आप रिवर्स में देखिए एल एम एन, जो आपका ए बी सी डी में जो आपका सीक्वेंस होता है वही फॉलो कर रहा है पर रिवर्स ऑर्डर में एल एम एन, तो इस तरह आपको याद हो जाएगी। चलिए तो इसका जो सही आंसर है वो कितना है, टेंथ का आंसर है ऑप्शन बी थर्टी टू। चलिए क्वेश्चन नंबर इलेवन की तरफ बढ़ते हैं, रिपीटेड क्वेश्चन है बहुत ज़्यादा। The average B O D five of domestic sewage is, options are eight K G per day per person, option B zero point zero eight K G per day per person, option C six K G per day per person and option D zero point zero six K G per day per person. तो हमें इनमें से बताना है इसका सही आंसर क्या होगा। तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन बी, बी ऑप्शन जो है बी है ना, वो सही है। अगर आपको ग्राम में दिया रहता तो आप इस केजी में वन थाउजेंड का मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो जीरो पॉइंट जीरो एट में वन थाउजेंड का मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा, एट्टी आ जाएगा, eighty gram per day per person. ठीक है, ये इसकी वैल्यू होती है। अगर केजी में कन्वर्ट किया है तो कितना हो गया वो जीरो पॉइंट जीरो एट। ठीक है, तो ऑप्शन जो बी है वो इसका सही आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी ट्वेल्व की तरफ। The material following Hooke's law have option A linear stress strain curve, option B curvilinear stress strain curve, option C parabolic stress strain curve and option D is both A and B. तो हुक्स लॉ क्या बोलता है आपका, स्ट्रेस जो है is directly proportional to strain, यानी कि जो आपका कर्व बनेगा वो बनेगा स्ट्रेट लाइन। तो ऑप्शन ए जो है इसका सही आंसर हो जाएगा, तो ऑप्शन ए जो है सही है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन थर्टीन बोल रहा है if normal shear stress is less than design shear strength of concrete then option A is minimum shear reinforcement is to be provided, option B is section is to be redesigned for shear and option C is shear reinforcement is not required and option D is the section is unsafe. तो आपसे बोल रहा है कि टाउ we जो है is less than tau C, यानी कि आपका जो जो भी स्ट्रक्चर है, बीम वगैरह है, कंक्रीट है, वो सेफ है शेयर में। उस केस में आप क्या करते हैं, तो उस केस में हम क्या करते हैं, मिनिमम शेयर रीइंफोर्समेंट प्रोवाइड करते हैं। तो ऑप्शन ए जो है इसका सही आंसर हो गया। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की तरफ बढ़ते हैं। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। A column is compression a column is a compression member of the effective length of which exceeds option A two times the least lateral dimension, option B least uh, option B is three times the least lateral dimension, option C is two point five times the least lateral dimension and option D is one point five times the least lateral dimension. तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन बी है, three times the least lateral dimension. I S code बोलता है, ये रिपीटेड क्वेश्चन है, इसको भी आप नोट करके जाइएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की बात करें, the effective span of cantilever slab at the end of a continuous slab. Option A clear span plus effective depth of a slab, option B is clear span plus half the effective depth of the slab, option C is length up to the center of support and option D is length up to the face of the support plus half the effective width. तो आपको इसमें से चूज करना है।
देखिए थोड़ा सा ऑप्शन को ध्यान से पढ़िएगा, ऑप्शन थोड़े से कंफ्यूजिंग है, हो सकता है आप इसमें गलत करते हैं। तो इसका जो सही आंसर है वो option D, length up to the face of the support plus half the effective depth. ठीक है, तो डी जो ऑप्शन है वो ज़्यादा सही है। मुझे पता है बहुत सारे लोगों ने बी लगा दिया होगा हाफ देख के, पर आपको ये भी ध्यान रखना है कि जो लेंथ है वो up to the face of support है, तो ऑप्शन डी जो है वो सही है इसका आंसर। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की तरफ। The quadratic bearing of a line is south forty five degree west, its value in whole circle bearing is. बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, आपको क्वाड्रेटिक बियरिंग दी हुई है और होल सर्कल बियरिंग पूछा है, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, फोर्टी फाइव डिग्री है। आप इस तरीके से है, आपको साउथ वेस्ट बोला है, साउथ वेस्ट मतलब ये है आपका, यहाँ पर ये आ गई वैल्यू, ये फोर्टी फाइव डिग्री दिया है, ये वन एट्टी है, वन एट्टी और फोर्टी फाइव को प्लस कर दीजिए तो सी जो है इसका सही आंसर हो जाएगा two hundred and twenty five. Question seventeen की तरफ बढ़ते हैं। The velocity distribution in a turbulent layer follows. Simple सा क्वेश्चन है, इसका सीधा सीधा आंसर है क्या, लॉगरिथमिक आपका वेलोसिटी डिस्ट्रीब्यूशन होता है टर्बुलेंट फ्लो में, तो ऑप्शन ए जो है इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर एटीन की तरफ बढ़ते हैं। The volume of water to the volume of void, ध्यान से देखिए, volume of water to the volume of void, इसको हम क्या बोलते हैं, ये होता है आपका डिग्री ऑफ सैचुरेशन। ठीक है, volume of void upon volume of solid हो जाता है तो इसको बोलते हैं porosity. Volume of void to the volume of soil हो जाता है, ये ये होता है पोरोसिटी, और ये आपका होता है वॉइड रेशियो, ध्यान रखिएगा, है ना। और एयर कंटेंट में क्या है, एयर की जगह पे, वाटर की जगह पे यहाँ पे एयर आ जाता है, मैं लिख देता हूँ फिर से ए सी, यानी कि air content is equal to volume of air divided by volume of void. ठीक है, तो चारों मैंने बता दी है, चारों आप याद रखिएगा, कंफ्यूज कर देता है, ऐसे क्वेश्चन रिपीट हो सकते हैं। अब देखिए मैंने बोला रिपीट हो सकते हैं, आगे नहीं यहाँ रिपीट ही हो गया। क्वेश्चन बोला the volume of void to volume of solid is known as, volume of void to volume of solid solid, तो इसको हम क्या बोलते हैं, पोरोसिटी ई, यानी कि आपका जो वॉइड रेशियो है वो इसका सही आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की तरफ। The moment distribution method is also known as option A force method, option B displacement method, option C flexibility method and option D none of these. तो आपका जो मोमेंट डिस्ट्रीब्यूशन मेथड है वो आपका क्या होता है, फोर्स होता है, डिस्प्लेसमेंट होता है, फ्लेक्सिबिलिटी होता है, या इनमें से कोई नहीं, तो वो आपका होता है डिस्प्लेसमेंट मेथड। तो ऑप्शन बी जो है इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन की तरफ बढ़ते हैं। बहुत ज़्यादा रिपीट होता है, मैं ऑलमोस्ट हर दूसरे सेट में फाइननेस मॉडुलस से रिलेटेड कुछ ना कुछ क्वेश्चन डालता हूं ताकि आपको इसकी वैल्यूज़ याद हो जाए। आप भले ही और कुछ मत करिए, कम से कम ये एक क्वेश्चन तो आप मान के चलिए कि ये क्वेश्चन आना ही आना है, किसी ना किसी फॉर्म में फाइननेस मॉडुलस पे क्वेश्चन आएगा।
तो बोल रहा है the finest modulus of coarse sand. Last practice set में हमने देखा था क्या पूछा था, फाइन सैंड का पूछा था, अब कोर्स का पूछ लिया। तो देखिए क्या होता है, टू पॉइंट टू से टू पॉइंट सिक्स होता है किसके लिए, फाइन के लिए। टू पॉइंट सिक्स से टू पॉइंट नाइन होता है मीडियम के लिए, और टू पॉइंट नाइन से थ्री पॉइंट टू होता है कोर्स के लिए। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी। ठीक है, तो ट्वेंटी वन का आंसर है सी। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू की तरफ। Moment of inertia of a rectangular section having B width and depth D about its horizontal centroidal axis is option A D B cube by twelve, option B B D cube by twelve, option C D B cube by three and option D D B cube by two. तब देखिए रेक्टेंगुलर सेक्शन की बात कर रहा है इस तरीके से, और आपसे बोल रहा है हॉरिजॉन्टल, तो हॉरिजॉन्टल आ गया ये। अब ये किसको कट कर रहा है, ये डी को कट कर रहा है, तो जिसको कट कर रहा है उसका क्यूब। ये याद करने का थोड़ा सा तरीका है। तो आपका आ जाएगा बी डी को कट कर रहा है तो B D cube by twelve, तो ये इसका आंसर हो जाएगा जो कि है ऑप्शन नंबर बी। तो बी जो है इसका सही आंसर है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री की तरफ। डायरेक्ट क्वेश्चन है, फॉर्मूला बेस्ड, कई बार रिपीट होता है इसलिए इसको मैंने फिर से लिया हुआ है। The maximum strain in the tension reinforcement, strain की बात कर रहा है, टेंशन रीइंफोर्समेंट यानी स्टील में, in the section at failure shall not be less than. तो हमें ऑप्शन दिए हैं, देखिए ऑप्शन थोड़े से क्या है सिमिलर टाइप के हैं, तो आप आराम से ऑप्शन को पढ़िएगा और इसका आंसर बताइए। बहुत आराम से क्वेश्चन आप ऑप्शन को देखिएगा क्योंकि छोटी छोटी माइन्यूट सी चेंजेस हैं। तो इसका जो सही आंसर है वह option A F Y upon one point one five E S plus zero point zero zero two. ठीक है, जल्दीबाजी में गलत मत करिएगा। ऑप्शन बी में देखिए माइनस साइन है जो कि सही नहीं है। ऑप्शन सी में देखिए पार्शियल फैक्टर ऑफ सेफ्टी नहीं लिया तो जो कि सही नहीं है। और ऑप्शन डी तो है, ये काय के लिए, ये कॉन्क्रीट के लिए होता है। अभी तो आपसे क्या पूछा है, स्टील का पूछा है, तो आप देख लीजिएगा किसका पूछा है, उसका आप सही आंसर लगाइएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर की तरफ बढ़ते हैं। I hope आप लोगों को अच्छा लग रहा होगा सेशन। आपको क्वेश्चंस थोड़े से चैलेंजिंग लग रहे होंगे, कुछ रिपीटेड आ रहे होंगे, तो रिपीटेड क्वेश्चन में अक्सर हमें लगता है कि हाँ हम पे तो बन जाएगा, पर जब रिपीट होता है तो गड़बड़ हो जाती है। तो क्वेश्चन ट्वेंटी फोर की तरफ बढ़ते हैं। In reciprocal levelling the error which is not completely eliminated is due to option A earth's curvature, option B refraction, option C both A and B and option D is none of these. तो आपसे बोल रहा है कि रेसिप्रोकल लेवलिंग में किस एरर को एलिमिनेट नहीं किया जाता, तो वो है ऑप्शन बी रिफ्रैक्शन जो है पूरी तरह से एलिमिनेट नहीं होता। चलिए लास्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव बहुत ज़्यादा रिपीटेड क्वेश्चन है। The yield of a well depends upon option A permeability, option B area of aquifer, option C actual flow and option D is all of these.
जो आपका यील्ड है वो काय पे डिपेंड करती है, परमेबिलिटी पे, तो ऑप्शन ए जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो ये थे हमारे पच्चीस क्वेश्चन। आज का हमारा सेशन यहीं पे एंड होगा। अब आपको काम ये करना है कि आपने पच्चीस क्वेश्चन करे हैं, अब आपको एनालिसिस करना है कि आपके कौन से सही हुए कौन से गलत हुए। जो गलत हुए वो क्यों गलत हुए उस पर आपको ध्यान देना है। क्या आप उस एरर को एलिमिनेट कर पा रहे हैं या नहीं, क्या वो क्वेश्चन आपने पहले कभी पढ़ा है या नहीं, ये सारी चीज़ें आपको अभी से ही देखनी पड़ेगी। अगर कोई ऐसा क्वेश्चन आ रहा है जो आपने आज तक टच नहीं किया तो आपको उस टॉपिक को पढ़ना पड़ेगा। अगर कोई ऐसा क्वेश्चन है जो आप कर सकते थे पर गलत कर दिया है तो आपको अपना कंसंट्रेशन थोड़ा सा और रखना पड़ेगा ऑप्शंस वगैरह के ऊपर। ठीक है, तो अगर आप बनते हुए क्वेश्चन गड़बड़ कर रहे हैं तो फिर तो कोई आ, कुछ हो ही नहीं सकता उसका। ठीक है, तो इसका आप ध्यान रखिए कि आपके बनते हुए क्वेश्चंस गलत ना हो। ठीक है, लास्ट में जाते जाते आपसे रिक्वेस्ट ये है कि अगर आपको वीडियो को अच्छा लगा है तो आप प्लीज़ लाइक कर दीजिए, अपने सारे दोस्तों के साथ शेयर करिए, जितने भी आपके ग्रुप्स हैं उनमें शेयर करिए, टेलीग्राम पर शेयर करिए, फेसबुक पर शेयर करिए, जितनी भी जगह शेयर कर सकते हैं हर जगह शेयर कर दीजिए। साथ ही साथ कमेंट करके भी बताइए आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं, आपको वीडियो कैसा लग रहा है, आपको आगे किस पे वीडियो चाहिए, तो ये सारे आप कमेंट करके बताइए। और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबाइए, और उससे आपको क्या होगा कि कोई भी वीडियो अपलोड होगा तो उसकी नोटिफिकेशन आपके पास तक पहुंच जाएगी। ठीक है, तो आज का वीडियो यहाँ पर हम ऐड कर एंड करते हैं। Thank you for watching, signing out.